नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल cook with kili में। तो आज मैं आपके साथ मिक्स भजीया के साथ दो चटनी की भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। खाने में एकदम मज़ेदार ये bhajiya की रेसिपी आपको अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि मेरे नए आने वाले वीडियो की रेसिपी आपको पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं racipe. bhajiya के साथ बनी हुई दोनों चटनी बहुत ही tasty बनके तैयार होती है। आप इसे पूरी, चाट, भेल, पानीपुरी, समोसा या फिर रगड़ा में भी खा सकते हैं। तो हम ग्रीन चटनी बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी जार में थोड़ा सा पुदीना लिया है, थोड़ा सा मैंने धनिया लिया है, धनिया का जो डंठल आता है वो लिया है। साथ में ही दो तीखी वाली हरी मिर्च ली है और तीन मैंने लाल मिर्च ली है। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से अदरक के टुकड़े भी लिए हैं, 3-4 लहसुन की कलियाँ ली है। स्वाद के अनुसार मैंने नमक ऐड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नींबू भी निचोड़ देंगे, थोड़ी सी शक्कर भी हम इसमें डाल देंगे। अब थोड़ा पानी, आधा कप जितना पानी डाल के ढक्कन को बंद करके एकदम फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी ग्रीन चटनी बनके तैयार हो गई है, एकदम चटपटी चटनी बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो अब हम खजूर, इमली और गुड़ की चटनी बनाएंगे। तो तीनों को मैंने एक बर्तन में यहाँ पे रख दिया है। अब थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे गर्म कर लेंगे जिससे कि सभी चीज़ें हैं वो सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे खजूर इमली गर्म हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। अब हम थोड़ी सी चटनी ऐड करेंगे, धनिया पाउडर ऐड करेंगे, साथ में ही स्वाद के अनुसार नमक डालकर अच्छे से इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी खजूर इमली की चटनी भी बनके तैयार हो गई है फ्रेंड्स। दोनों चटनी एकदम tasty है। आप इसे समोसा, चाट, भेलपूरी या फिर दही वड़े में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे बेसन को मैंने छान लिया है। छानना बहुत ही ज़रूरी है। छानने से उसमें हवा भरेगी और जो हमारा bhajiya बनेगा वो एकदम जालीदार बनेगा और उससे गुठलियाँ भी नहीं रहेंगी। तो यहाँ पे एक बर्तन में मैं 2 कटोरी जितना बेसन का आटा डाल दूँगी। आपको जितने भजिए बनाने हो उस हिसाब से आप आटा एक बर्तन में ले लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से धनिया, साबुत धनिया डालेंगे। फिर इसमें अजवाइन डालेंगे हथेली की मदद से मसल के।
अब काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और पिंच भर के हम इसमें खाने का सोडा ऐड करेंगे। अब थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे हमने जो सोडा डाला है उसके ऊपर, जिससे कि वो एक्टिवेट हो जाए। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका खीरा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो भजिए का खीरा है वो बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा पुदीना, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, साथ में ही थोड़े से प्याज और कटा हुआ आलू भी इसमें ऐड कर रही हूँ। आपको जो भी सब्ज़ी पसंद हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब अच्छे से खीरे के साथ सभी वेजिटेबल्स को हम मिक्स कर देंगे। ये bhajiya खाने में बहुत ही tasty बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तेल भी अच्छे से यहाँ पे गर्म हो चुका है। हमें तेल को बहुत नहीं गर्म करना है, मीडियम रखना है। अब हम इस तरह से हाथों की मदद से भजिए को तेल में डालते जाएंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। भजिए डालने के बाद हमें गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है, जिससे कि जो भजिए हैं वो अंदर तक अच्छे से तल जाए। अब हम इसे उलट पुलट करके अच्छे से पूरा तल जाए तब तक हमें इसे फ्राई करना है। तो इस तरह से अच्छे से भजिए हैं वो अब तल गए हैं। तो अब हम इसे एक्स्ट्रा ऑयल निकाल के डिश में रख लेंगे। सभी भजिए हम इसी तरह से बना के तैयार करेंगे। ये भजिए चाय के साथ भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसे हल्की फुल्की भूख में भी बना सकते हैं। दोनों चटनियों के साथ भजिए का टेस्ट है वो डबल हो जाएगा। तो एक बार ये racipe ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिए। अगर आपको ये मेरी भजिए की racipe पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे नए आने वाली वीडियो की racipe आपको पहले मिल सके। Thank you for watching. मिलते हैं नई racipe के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।